नमस्कार, मेरा नाम है निखिल, आप देख रहे हैं News4Nation. राजद में Tej Pratap Yadav को जिस तरीके से नजरअंदाज किया जा रहा है, इसके बाद क्या Tej Pratap Yadav राजद के लालटेन को बुझाएंगे? ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि खबर आ रही है कि Chatra JanShakti Parishad के जो मुंगेर प्रमंडल के अध्यक्ष हैं संजय कुमार, वह तारापुर से निर्दलीय चुनाव लड़ सकते हैं। क्या कुछ जानकारी है इस खबर को लेकर के, विस्तार से बताते हैं। लालू यादव के बड़े बेटे Tej Pratap Yadav की बगावत और तेज हो गई है। उन्होंने उपचुनाव में RJD के खिलाफ प्रत्याशी उतारने का निर्णय किया है। तारापुर सीट से वह Chatra JanShakti Parishad के मुंगेर प्रमंडल के अध्यक्ष संजय कुमार को निर्दलीय चुनाव लड़वाने की तैयारी कर रहे हैं। संजय ने रूस से मैकेनिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई की है और 15 साल रूस में रहकर नौकरी करने के बाद bihar में रह रहे हैं। Chatra JanShakti Parishad के प्रदेश अध्यक्ष प्रशांत प्रताप यादव ने बताया कि संजय कुमार तारापुर से निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे और परिषद उनकी भरपूर मदद करेगा। वहीं एक मीडिया के से इंटरव्यू के दौरान संजय कुमार ने कहा कि यादव जाति से आता हूं और Tarapur Vidhan Sabha में यादवों की संख्या बहत्तर हजार है। 2005 में निर्दलीय और 2010 में कांग्रेस के टिकट से विधानसभा का चुनाव लड़ चुका हूं। अभी नामांकन में समय है। आपको बता दें कि Tej Pratap Yadav ने इससे पहले 2019 के लोकसभा चुनाव में भी जहानाबाद से अपने करीबी को निर्दलीय उम्मीदवार बनाया था। उसके लिए चुनाव प्रचार भी किया था। इससे जदयू के चंद्र चंद्रेश्वर चंद्रवंशी की राह आसान हो गई थी और RJD वहां से चुनाव हार गई थी। बताया जा रहा है कि RJD के अंदर Tej Pratap के लिए हालात अब अच्छे नहीं रहे। तेजस्वी से तनाव काफी आगे बढ़ चुका है। लालू का साथ भी उन्हें नहीं मिल रहा है। पार्टी के वरिष्ठ नेता शिवानंद तिवारी ने तो बुधवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि Tej Pratap Yadav को निष्कासित करने का कहां सवाल है, वो तो खुद से ही निष्कासित हो चुके हैं। तिवारी के बयान के बाद तेजस्वी और लालू प्रसाद की चुप्पी इसे और ताकत देती है। हालांकि Tej Pratap Yadav सार्वजनिक रूप से कहते रहे हैं कि उनके पिता लालू प्रसाद को जेल भिजवाने में शिवानंद तिवारी की भूमिका रही है। शिवानंद तिवारी इसका कोई जवाब भी नहीं देते। हाल में जगदानंद सिंह ने भी कहा था, who is Tej Pratap. इधर Tej Pratap ने हाथ में लालटेन को Chatra JanShakti Parishad का चिन्ह बनाया तो उसे लालू और तेजस्वी ने नहीं रखने दिया। इसके कारण उन्हें चिन्ह को भी बदलना पड़ा था। आपको बता दें कि चर्चा इस बात की भी है कि Tej Pratap कांग्रेस का दामन थाम सकते हैं। दोनों भाइयों के बीच जब विवाद शुरू हुआ था उस समय Tej Pratap ने दिनकर की कविता को सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हुए कहा था कि दो न्याय अगर दो आधा दो, पर इसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल 5 ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम, हम वही खुशी से खाएंगे, परिजन पर असी न उठाएंगे।
इस पर भी RJD राजी नहीं हुई तो उन्होंने Chatra JanShakti Parishad को ताकतवर बनाने का अभियान शुरू किया। राजनीतिक पार्टी की तरह विभिन्न प्रकोष्ठों का गठन कर रहे हैं Tej Pratap. Tej Pratap के मित्र चैतन्य पालित कांग्रेस में रहे हैं, लेकिन गया विधानसभा सीट से उनको टिकट नहीं मिला था। चैतन्य के सरोकार कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं से रहे हैं। Tej Pratap अपने मूड से राजनेता माने जाते हैं। वे कांग्रेस में जाएंगे या नहीं, यह अभी सिर्फ चर्चा में है। यह तय है कि Chatra JanShakti Parishad को वे राजनीतिक पार्टी की राह पर ले जा रहे हैं। तो आपको बता दें कि खबर आ रही है कि Chatra JanShakti Parishad के मुंगेर प्रमंडल के अध्यक्ष संजय कुमार Tarapur Vidhan Sabha सीट से निर्दलीय चुनाव लड़ सकते हैं, जिसका समर्थन Tej Pratap Yadav की Chatra JanShakti Parishad पूरे भरपूर तरीके से देने वाली है। और भी अपडेट्स देंगे, बने रहिए News4Nation के साथ। धन्यवाद।